Hi guys, Assalamu alaikum. I'm Irfanullah and I'm your biology tutor. Uh, and you are watching my YouTube channel Study Hour. <clears throat> अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर दबा दीजिए दबा दीजिए ताकि मेरे हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो स्टूडेंट्स, डियर स्टूडेंट, आज हम एक नए चैप्टर से शुरू करने जा रहे हैं जिसका मतलब है cell, मतलब the fundamental unit of life, जिसके बारे में हम कहेंगे cell cell और इस तरह जो मुख्तलिफ अर्गन बनते हैं उसके बारे में कहेंगे। Cell तो हम कहते हैं, थोड़ा बहुत हम जनरल इंट्रोडक्शन करते हैं, फिर उसके बाद हम जो basic टॉपिक है उसकी तरफ आएंगे। Cell तो हम सबको मालूम है कि cell is the structure and functional unit of all living organism, मतलब जो ऑल बॉडी जो होती है वो cell से बनी होती है। ये बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ cell होता है। बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ मतलब जो fundamental एक्टिविटी होती है, फंक्शनल एक्टिविटी होती है, बेसिक्स होती है और structural एक्टिविटी जो होती है, ये सारे के सारे कौन परफॉर्म करता है? ये cell परफॉर्म करता है। मतलब जो एंटायर वर्ल्ड है या एंटायर अर्थ है, इसमें जो मुख्तलिफ़ किस्म के ऑर्गेनिज्म है ये cell से बने हुए होते हैं। फिर हम आ, तो कहते हैं कि cell है, लेकिन cell के बारे में हम जानते नहीं हैं कि cell है क्या। Cell के इंट्रोडक्शन जब हम करेंगे तो फिर आ, इसकी discovery और स्ट्रक्चर की सब कुछ आपको इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। लेकिन हम थोड़ा बहुत आपको background बना रहे हैं कि cell है क्या। तो एंटायर वर्ल्ड जो है ना ये cell से बना होता है। एंटायर वर्ल्ड में जो microorganism है ये cell से बने होते हैं। अब cell है क्या? Cell is the building block of microorganism. Cell is the building block of microorganism, plant life and human life. Therefore it's called cell. And uh, इस तरह cell जब मुख्तलिफ cell इकट्ठे हो जाते हैं तो वो हमारे साथ क्या बनाता है? फिर हमारे पास आता है टिश्यू बनाता है। आप सबको तो यहाँ तक मालूम होगा कि टिश्यू हम किसे कहते हैं। Tissue is a group of cell, मतलब मुख्तलिफ किस्म के टिश्यू टिश्यू जो होते हैं वो मुख्तलिफ किस्म के cell के इकट्ठे होने जाने से बन जाते हैं, उसको हम कहते हैं टिश्यू। टिश्यू हमारे इस्तेमाल हमारे पास होता है, मसल टिश्यू हो गया, नर्व्स टिश्यू हो गया, इसी तरह के और बहुत सारे कनेक्टिव टिश्यू हो गए, कनेक्टिव टिश्यू और एपिथेलियल टिश्यू, ये हमारे साथ टिश्यू बन जाता है। फिर टिश्यू के बाद हमारे साथ जो दूसरा स्ट्रक्चर बन जाता है वो हमारे साथ होता है आर्गन।
Organ. Organ, the combining of the primary tissue, different primary tissue is called organ. मुख्तलिफ टिश्यू इकट्ठे हो जाते हैं, उसके साथ हमारे साथ ऑर्गन बन जाता है। ऑर्गन किस तरह बन जाता है? ऑर्गन जो होता है ये मुख्तलिफ टिश्यू के इकट्ठे हो जाने से बन जाता है। मतलब लीवर हो गया, हार्ट हो गया, किडनी हो गया, ये हमारे साथ मुख्तलिफ टिश्यू के इकट्ठे हो जाने से बन जाता है आर्गन। और फिर आर्गन के बाद एक कंप्लीट सिस्टम बन जाता है। आर्गन के बाद क्या बन जाता है? एक कंप्लीट सिस्टम बन जाता है। सिस्टम मतलब जैसे कि हम जानते हैं कि रिस्पायरेटरी सिस्टम हो गया, जिसमें हम रिस्पायरेशन के बारे में पढ़ेंगे, रिस्पायरेटरी सिस्टम। इसी तरह रिप्रोडक्टिव सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम। लगभग हमारे पास नाइन से ग्यारह तक सिस्टम है जो हमारे साथ बन जाते हैं। किससे? टिश्यू से, ऑर्गन से। तो यहाँ तक तो आपको मेरे ख्याल में आ, समझ आ गया होगा। अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो हम असल में cell से शुरू करेंगे कि cell में हम क्या पढ़ेंगे, cell में जो स्ट्रक्चर है, इसी तरह इसका फंक्शन है, ये हम अ, असल में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ये थोड़ा background बनाना था जो आप तक इंशाल्लाह समझ आ गई होगी। अब ये cell जो है ये है क्या और ये आ, कब डिस्कवर हो गया और इसकी जो डिराइवेशन है ये कहाँ से होगी। तो डियर स्टूडेंट, cell जो है हम कहते हैं कि ये बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ है। cell क्या है हमारे साथ? cell हमारे साथ है the building building block of life. Building block of life का मतलब क्या है? अब यहाँ तो बिल्डिंग का लफ्ज़ आ गया, हम तो इंसानी जिस्म के बारे में पढ़ रहे हैं। मतलब जब कोई घर बना बना रहा होता है तो उस घर की जो दीवारें होती हैं वो ईंटों से बने होते हैं और ये ईंटें असल में इसकी बेसिक्स है। अगर ये ईंटें ना हो तो फिर घर का बनाना शायद नामुमकिन है। इसी तरह इंसानी जिस्म जो है, ये जो सीधा साधा इंसान हमें नज़र आता है, इस तरह प्लांट नज़र आते हैं, ये हमारे साथ cell से बने हुए होते हैं। इसी वजह से हम कहते हैं कि cell is the building block of human life and as well as plant life. इसी वजह से हम कहते हैं कि cell है क्या। तो बिल्डिंग ब्लॉक का मतलब है, अगर दूसरे अल्फाज में हम कहें कि cell is the basic, cell is the basic fundamental Fundamental structural and functional unit of life and functional unit of life is called cell. अब cell तो हमने जान लिया कि cell है क्या और इसकी इंट्रोडक्शन थोड़ा बहुत हमने जान ली। Cell असल में जो डिराइव हुआ है, cell is derived from Latin word, Latin word से डिराइव हुआ है, Latin word which means cellula. कौन से वर्ड से? सेल्यूला से। और सेल्यूला का मतलब है small room. Small room से शायद अब आप समझ गए होंगे कि हम क्या कहने जा रहे हैं। मतलब जब मैंने थोड़ी बहुत देर पहले आपको भी एग्जांपल दी कि जब एक घर कोई बनाता है तो उसमें जो दीवारें होती हैं वो ईंटों से बने हुए होते हैं और इन दीवारों के बनने से एक कमरा बन जाता है और फिर इस तरह से कंप्लीट घर बन जाता है। तो इसकी जो basic है इस दीवारों के वो ईंटें थे। इसी तरह इंसानी बदन, इंसानी जिस्म और इसी तरह प्लांट लाइफ, इसी तरह microorganism लाइफ, ये सब जो है ये हमारे साथ cell से बने हुए होते हैं। तो small room मतलब एक छोटा सा कमरा, इस तरह इंसानी बदन जो है एक छोटे छोटे cell से बना हुआ होता है। अब living organism के बारे में हमने पढ़ा कि living organism की जो जो है इस तरह प्लांट हो गया, microorganism हो गया और ह्यूमन हो गया। Living organism हमारे साथ दो तरह के होते हैं। Living organism जो basic में हमारे साथ दो तरह के होते हैं, उसमें एक आता है macro organism और दूसरा आता है microorganism. Board थोड़ा छोटा है, इंशाल्लाह थोड़ा तरक्की करेंगे तो और बड़ा करेंगे, बार बार मिटाना नहीं पड़ेगा। अच्छा, microorganism और macro organism. Living organism are of two type. Living organism are of two type. Living organism हमारे साथ दो तरह के होते हैं, एक होता है macro organism and दूसरा है हमारे साथ microorganism.
Macro organism वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो इंसानी आंख से, मतलब ह्यूमन नेकेड आई से नज़र आते हैं, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म है जो हमारे साथ नेकेड आई से नज़र नहीं आ सकते, आ, मतलब बैक्टीरिया, वायरस वगैरह हो गए। अच्छा, cell तो हमने लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में तो हमने पढ़ लिया कि लिविंग ऑर्गेनिज्म दो तरह के हैं। तो इसी तरह हमारे साथ एक होता है यूनिसेलुलर और दूसरा होता है हमारे साथ मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर basic में यूनिसेलुलर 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 वो ऑर्गेनिज्म होता है जिसकी बॉडी एक cell से बनी हुई होती है। और मल्टीसेलुलर किसे कहते हैं? मल्टीसेलुलर मल्टीसेलुलर उस ऑर्गेनिज्म को कहते हैं जिसकी बॉडी कई बहुत सारे cell से बनी हुई होती है, मतलब ह्यूमन बॉडी हो गया, प्लांट वगैरह, इसी तरह ये मल्टीसेलुलर में आते हैं। अच्छा, फिर हमारे साथ होते हैं, एक होता है यूक्रियाट होता है। ये सब कुछ cell में आता है, इसलिए मैं आपको आपका background बना रहा हूँ ताकि आपको फिर बाद में इसके बारे में कोई शुबा ना हो कि हम हमें पता नहीं है इस चीज़ के बारे में। तो एक होता है प्रोक्रियाट्स और दूसरा होता है यूक्रियाट। फिर आगे हम इंशाल्लाह डिटेल में पढ़ेंगे कि प्रोक्रियाट है का और यूक्रियाट, इसी तरह मैक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इसके साथ एग्जाम्पल के साथ करेंगे। लेकिन आज मैं आपके लिए background background बना रहा हूँ कि हम पढ़ेंगे क्या। अच्छा, उसके बाद आता है प्रोक्रियाट और eukaryotes, prokaryotes and eukaryotes. Prokaryotes, a cell without nucleus, a cell without nucleus मतलब जो cell है ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसकी cell में नो साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनिल्स होता है, मतलब साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनिल में आता है हमारे साथ राइबोसोम हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, इसी तरह से न्यूक्लियस वगैरह। और यूक्रियाट में जो साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनिल्स हैं वो प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं? प्रेजेंट होते हैं। आप लिखाई पर तवज्जो ज़्यादा ना दें, आप कंसेप्ट पर तवज्जो दें। आपका कंसेप्ट बन जाए एक दफ़ा तो फिर आप ख़ुद ब खुद लिखाई करेंगे। इसीलिए बोर्ड छोटा है तो मैं लिखाई पर तरजीह नहीं दे रहा हूँ, तो आप जो basic कंसेप्ट है उसको गेन करें। अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन आता है तो फिर कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करें ताकि मैं वो क्लियर करूँ, ठीक है। इसके अलावा ये हमने प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के बारे में आपको बता दिया।
यहाँ तक हमने जो कुछ पढ़ा वो था सेल का इंट्रोडक्शन। सेल का इंट्रोडक्शन हम आपको इसी हवाले से बता रहे हैं कि सेल basic में है क्या और ये किस तरह एक डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के स्ट्रक्चर एंड फंक्शन में मदद करता है। तो हमने इंट्रोडक्शन के बारे में आज पढ़ा। कल इंशाल्लाह हम इसकी जो डिस्कवरी है एंड इसकी जो स्ट्रक्चर एंड फंक्शन है वो इंशाल्लाह नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह कवर अप करेंगे। स्ट्रक्चर एंड फंक्शन कवर अप करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में कि डिस्कवरी क्या है और इसकी जो स्ट्रक्चर है और फंक्शन है वो basic में क्या है। Uh, मेरे ख्याल में शायद आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी। अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन है या कोई मसला है किसी टॉपिक वगैरह में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर क्वेश्चन कीजिए ताकि मैं आपका जवाब दे सकूँ। और आखिर में अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें हौसला मिले और हम आपके लिए और बहुत सारे लेक्चर बन सके। वस्सलाम।